सफाई के बाद भी घर में लग जाता है मक्षियों का जुंड इस तरीके से सिर्फ एक मिनट में पाएं हमेशा के लिए छुटकारा नमबर एक इसके लिए आपको एक नीवू, दो चम्मच नमक और एक ग्लास पानी की जरूरत होगी आप नीवू काट कर एक ग्लास पानी में निचोड ले और उसमें नमक मिला ले इन चीजों को आप अच्छी तरह मिक्स करके एक स्प्रे बोतल में भर ले अब जहां भी आपको मक्या दिखें वहाँ इसे स्प्रे कर दें नमबर दो नेफ्सलीन की गोली का इस्तिमाल लगभग हर घर में कपड़ों को दीमक फंगस से बचाने के लिए किया जाता है इसी लिए इससे मक्यों को भगाना बहुत सस्ता होता है इसके लिए 4-5 नेफ्सलीन की गोलिया ले और अच्छी तरह से पीज कर इसे पानी में विनेगर के साथ मिला ले अब इसे पूरी तरह घुलने तक गर्म कर ले फिर ठंडा होने के बाद पूरे मिस्रण को एक स्प्रे बोतल में भर ले अब पोचा लगाने से पहले इससे पूरे घर में छिडग ले ऐसा करते ही मख्या घर से सिर्फ एक मिनट में बाहर चली जाएंगी नमबर 3 वैसे तो हर मौसम में मख्यों का कहर जारी रहता है लेकिन गर्मी और बारिस के दिनों में उनकी तादात बहुत ज्यादा हो जाती है ज्यादा दर लोग इनकी पस्तिती को नजर अंदाज करते रहते हैं लेकिन इनसे बचना बहुत जरूरी होता है क्योंकि भले ही यह मच्छर या अन्य कीटों की तरह कारती ना हो लेकिन गंदगी में रहने के कारण इसके हाथ पैर में करोणों बैक्टेरिया लगे होते हैं जिससे फूट पोईजनिंग, आंखों में इनफेक्शन, टाइफाइड, बुखार जैसे बिमारियों के होने का खत्रा होता है नमबर चार मक्षियां उसमें ज्यादा आती हैं जब घर के किसी न किसी कोने में गंदगी मौजूद हो ऐसे में कई बार उपर बताये गए उपाए भी प्रभावी ढंग से काम नहीं कर पाते हैं इसलिए मक्षियों से पूरी तरह छुटकारा पाने के लिए यह जरूरी है कि आप नियमित रूप से घर को साफ करें, किचन के डस्ट बीन को खाली करें और जूठे बरतनों को ज़्यादा देर तक सिंक में न छोड़ें साथ ही खिड की दर्वाजों में जाली लगा कर रखें नमबर पाँच आप नमक और नीबू की मदद से घर पर मक्षी को भगाने के लिए स्प्रे बना सकते हैं इसके लिए एक कप पानी में एक नीबू का रस और दो चमच नमक को मिला कर मिस्रड को अच्छी तरह से तयार कर ले अब इसे स्प्रे बोतल में भर कर जहां भी मक्षियां दिखें वहां छिड़क दें माना जाता है कि खटा स्वाद मक्षियों को पसंद नहीं होता जिसके कारण वह तुरंत वहां से दूर चली जाती हैं नमबर छे एक चमच लाल मिर्च पाउडर को पानी में मिला कर दरवाजे और खिड़कियों के पास छिरकने से मक्षियां घर में नहीं आपाती हैं इसे आप ड्रेनेज के पास भी स्प्रे कर सकते हैं इसे छिरकते समय थोड़ा ध्यान रखें वरना इससे आपी आखों में और हाथों में जलन हो सकती है मिर्च की जगह पर आप नीम या तुलसी के पत्तियों का पाउडर भी इस्तिमाल कर सकते हैं इस तरीके की और भी जानकारी के लिए टिप्स एंट्रिक्स के लिए मेरे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करिए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि इस तरीके की वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे वीडियो में बने रहने के बहुत-बहुत झाल झाल